हेलो स्टूडेंट, आज का टॉपिक है angle of repose, जो कि friction का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसको हम लोग समझते हैं कि क्या होता है। सपोज करें कि हमारा ये कोई हॉरिजॉन्टल प्लेन है और इस पे हम एक ब्लॉक को रख दे रहे हैं, रख दे रहे हैं, ये स्टेबल है, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, इस हॉरिजॉन्टल प्लेन को इंक्लाइंड कर रहे हैं, स्लोली स्लोली इंक्लाइंड कर रहे हैं, इंक्लाइंड कर रहे हैं, इंक्लाइंड कर रहे हैं, इंक्लाइंड कर रहे हैं, इंक्लाइंड कर रहे हैं। तो एक ऐसा एंगल आया जहां से ये स्लाइडिंग स्टार्ट कर दिया। एक बार फिर से समझो इसको, हमने हॉरिजॉन्टल प्लेन पे रखा और धीरे धीरे इसका हॉरिजॉन्टल से मान लो zero degree, five degree, ten degree, fifteen degree, twenty degree किए और थर्टी डिग्री पे मान लो कि ये स्लाइड करना स्टार्ट कर दिया। तो ये जहां पे स्लाइडिंग स्टार्ट कर दिया उसी को हम लोग बोलते हैं angle of repose. ये तो हो गया कि practical एग्जांपल कि किसी भी ब्लॉक को अगर इंक्लाइंड सरफेस पे रखते हो और वो जिस एंगल पे जस्ट स्लाइडिंग स्टार्ट करता है उसको angle of repose बोलते हैं। लेकिन इसकी वैल्यू क्या होगी अगर सरफेस का कोएफिशिएंट ऑफ friction मालूम हो तो, तो उसको तो कैलकुलेट करना होगा मैथमेटिकली। लॉज ऑफ मोशन लगा करके हम लोग यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ friction मालूम हो तो angle of repose को कैलकुलेट करेंगे। तो हमने देखा angle of repose वो एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन होता है जहां पर कोई भी ब्लॉक जो है इंक्लाइन प्लेन के ऊपर नीचे की तरफ स्लाइड करना शुरू कर देता है, मतलब वो लिमिटिंग वैल्यू होती है। सपोज करें कि ये कोई ब्लॉक एम है और वो अल्फा एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन पे स्लाइड करना शुरू कर दिया है। ब्लॉक का मास एम लिए हम यहाँ पे, और ब्लॉक और इस इंक्लाइंड सरफेस के बीच का कोएफिशिएंट ऑफ friction हम ले लेते हैं म्यू, है ना। तो क्या है कि ब्लॉक में टेंडेंसी इधर है आने का, तो क्या होगा कि friction फोर्स इसमें पीछे की तरफ होगी, है ना। और आपका अगर बात करोगे वेट किधर होगा तो इसका mg जो होगा सीधा नीचे होगा mg, है ना। और इस पे नॉर्मल फोर्स कैसे लग रहा होगा, तो नॉर्मल फोर्स जो है सरफेस जो इंक्लाइंड सरफेस कैसे लगा रहा होगा ब्लॉक एम पे, तो कुछ यूं लगा रहा होगा, परपेंडिकुलर, है ना, सरफेस के परपेंडिकुलर लगता है। तो ये सरफेस ऐसे है तो उससे परपेंडिकुलर नॉर्मल हो गया। अब यहां पर जो है हम एक्सिस सिस्टम कुछ यूं बना देते हैं, एक्स एक्सिस ये ले लेते हैं और वाई एक्सिस इसके अलोंग ले लेते हैं, यानी कि कह सकते हो कि एक्स एक्सिस के अलोंग ही ब्लॉक एम में टेंडेंसी है मोशन का। अब यहां पर ये एंगल बताओ कितना होगा, तो ये एंगल आपका होगा अल्फा, क्योंकि एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन अल्फा है तो ये भी क्या होगा, वर्टिकल के साथ ये एंगल कितना होगा, अल्फा होगा। तो ये क्या हो गया mg का कंपोनेंट, mg cos alpha, है ना। और ये कौन सा क्या हो गया, mg sin, है ना। अब ये वाला कंपोनेंट नॉर्मल और mg cos alpha एक दूसरे को बैलेंस कर ले रहा होगा, यानी कि n को आप लिख सकते हो क्या, mg cos alpha, है ना। और चूंकि ये जस्ट स्लाइडिंग स्टार्ट किया है नीचे के तरफ, चूंकि angle of repose पे क्या होता है, जस्ट स्लाइडिंग स्टार्ट क्या होता है, करता है, तो ये क्या हो जाएगा, mg sine alpha. Just sliding start किया है तो ये क्या होगा, लिमिटिंग वैल्यू ऑफ friction के इक्विवेलेंट एफ लिम के बराबर। और एफ लिमिटिंग कितना होता है, तो म्यू इंटू एन, है ना, म्यू एस इंटू एन होता है, बट यहाँ पे हमने म्यू ही ले लिया है, जनरल वैल्यू म्यू ले लिया है, है ना। और यहाँ पे पुट करो एन की वैल्यू, म्यू एन की वैल्यू ऊपर में ये निकाले हो एम जी कॉस अल्फा, तो M जी cos alpha, cos alpha, है ना। और ये क्या एम जी साइन अल्फा इधर है, साइन अल्फा, है ना। तो एम जी से एम जी कट गया, कट गया, तो इधर क्या हो गया, साइन अल्फा अब कॉस अल्फा, है ना। और इधर कितने के बराबर हो गया ये, म्यू के बराबर। और साइन अल्फा बाय कॉस आपका होता है टेन अल्फा, ये म्यू हो गया, है ना। तो अल्फा फिर क्या हो गया, मैथमेटिकली ये अल्फा की वैल्यू टेन इनवर्स म्यू के बराबर, है ना। यानी कि कह सकते हो, इसे कह सकते हो कि टेन अल्फा उतनी ज्यादा होगी जितनी ज्यादा म्यू हो, यानी कि angle of repose उतनी ज्यादा होगी जितनी म्यू हो, यानी रफ सरफेस हो। और इसका मतलब ये हुआ कि angle of repose से अगर कम एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन है तो ब्लॉक जो है रेस्ट में रहेगी, और angle of repose से ज्यादा है तो ब्लॉक एम जो है नीचे की तरफ अलोंग प्लेन जो है क्या करेगी, नीचे की तरफ स्लाइड करेगी अगर angle of repose से ज्यादा है एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन, है ना। तो यही था angle of repose का कॉन्सेप्ट। आशा कर रहा हूं कि आपको ये हमारा कॉन्सेप्ट अच्छा लगा। Thank you.